Hello friends, welcome to my channel champ vs mech में आपका स्वागत है। और आज मैं आपको बताऊंगा concept of continuum. Concept of continuum होता क्या है। देखिए, ये स्पेशली ये जो है और gate वालों के लिए, जो बच्चे gate का एग्ज़ाम वगैरह की तैयारी कर रहे हैं या फिर किसी अदर एग्ज़ाम की, डिप्लोमा वालों के लिए इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, बट आप इसको पढ़ सकते हैं। देखिए concept of continuum होता क्या है। ए में ए सिस्टम, यानी कि कोई भी सिस्टम है या कोई भी मैटर है, which consider as continuous distribution of mass, neglect intermolecular gaps। यानी कि एक ऐसा सिस्टम, एक ऐसा सिस्टम जिसमें हमारा गैप जो है, जिसमें हमारे इतने सारे मॉलिक्यूल्स हों, बहुत सारे मॉलिक्यूल्स हों, और उन मॉलिक्यूल्स के बीच का जो गैप है, गैप कौन सा गैप इसमें दिख रहा है आपको, ये बीच में जो एयर भरी रहती है यही तो गैप है, इसके बीच में गैप बहुत कम हो, यानी कि नेग्लेक्ट, यानी कि नेग्लेक्ट हो, बिल्कुल हो ही नहीं, छोटा से छोटा है, बहुत ही कम से कम गैप हो, तो उसको हम, उसको हम क्या कहते हैं, वो हमारा ऐसा सिस्टम क्या फॉलो करता है, concept of continuum को फॉलो करता है। ठीक, तो देखिए होता क्या है एक्चुअल में, जैसे कि मैंने ये बनाया है, तो यहाँ पे आपको दिख रहा है कि ये एक सिस्टम है, पहला सिस्टम ये आपको दिख रहा है, ये वाला, दो इधर वाला, लेफ्ट वाला, लेफ्ट वाले में क्या है कि बहुत सारे मॉलिक्यूल्स हैं। ठीक है, अब इन बहुत सारे मॉलिक्यूल्स में मैं मानता हूँ कि सिस्टम की जो लेंथ है वो हमारी लेंथ है एल, वो हमारी लेंथ कितनी है, वो हमारी लेंथ है एल, और इसमें जो मॉलिक्यूल्स हैं बहुत पास पास होंगे। वैसे तो इसमें गैप दिख रहा है, लेकिन दिखाने के लिए आपको, ताकि आप लोगों को दिख जाए, तो मैं इसमें मानता हूँ कि इसमें गैप बहुत कम है, बहुत ही ज़्यादा कम है गैप। तो देखिए इसमें दो मॉलिक्यूल्स के बीच का जो गैप है, दो मॉलिक्यूल्स के बीच का जो गैप है उसको मैंने माना lemda. ठीक है, दो मॉलिक्यूल्स के बीच को गैप को मैंने, मैंने माना lemda. तो ये जो है ये क्या वैल, ये वैलिड है, यानी कि ये वैलिड है किसके लिए, concept of continuum के लिए। और मैं कहता हूँ आप इसको अभी एजम्पशन मान के चलें एक, कि एक ऐसा होता है सिस्टम जिसमें अगर हमारा मॉलिक्यूलर गैप जो है वो हमारा मॉलिक्यूलर गैप यानी कि ये जो डे, del है, डेल्टा की वैल्यू है, ये हमारी बहुत ही ज़्यादा कम है, बहुत ही ज़्यादा कम का मतलब मॉलिक्यूल्स पास पास हैं, यानी कि मॉलिक्यूल्स पास पास कब होंगे, जब इसमें गैस ही नहीं होगी, पास पास यानी बहुत सारे मॉलिक्यूल्स होंगे, तो जो lemda की वैल्यू है वो हमारी कम है। तो ये हमारा कौन सा होगा, ये concept of continuum को अप्लाई करेगा, यानी कि उसके लिए वैलिड होगा। अब देखिए कि नॉट वैलिड का क्या मतलब है, जब हमारा कोई भी सिस्टम है और उसमें जो है गैप बहुत ज़्यादा है, यानी कि गैप्स जो है बहुत ज़्यादा है, ये देखिए इसमें गैप ज़्यादा है, यानी कि इसमें जो है del की वैल्यू, ये जो del की वैल्यू है ये कैसी है, ये ज़्यादा है। ठीक है, और एल, एल लेंथ वही है, सिस्टम वही है, लेकिन उसमें मॉलिक्यूल्स जो हैं उनके बीच की गैप जो है वो अगर ज़्यादा हैं तो इसमें क्या होगा, सिंपल है, एयर आ जाएगी, यानी कि इनमें क्या होगा, कुछ ना कुछ गैप आ जाएगा, गैप आ जाएगा तो ये जो है concept of continuum के लिए वैलिड नहीं होते। ठीक है ना। तो देखिए होता क्या है concept of continuum का सिंपल एक फंडा है, it is a ideal system. यानी कि जो मैंने बताया कि concept of continuum को जो फॉलो कर रहा है, ये वाला, ये वाला जो फॉलो कर रहा है, ये दिख रहा है आपको कि ये जो फॉलो कर रहा है इसको, ये क्या है, एक आइडियल सिस्टम है। एक्चुअल में ऐसा नहीं होता, नॉट प्रैक्टिकली अवेलेबल, ये प्रैक्टिकली में अवेलेबल नहीं है। सिस्टम इज़ कंटिन्यूअस, यानी ये कंटिन्यूअस का मतलब क्या है, देखिए कंटिन्यूअस का मतलब है मॉलिक्यूल्स जो हैं उनके बीच का गैप जो है हमारा कम से कम हो, यानी कि ये जो गैप दिख रहा है आपको ये बहुत कम हो, यानी कि मॉलिक्यूल्स जो हैं कंटिन्यूअस हो, यानी कि एक मॉलिक्यूल्स के बाद दूसरा मॉलिक्यूल, दूसरे के बाद तीसरा मॉलिक्यूल, यानी कि ये कंटिन्यूअस लाइन में हो, तो उसको हम कहते हैं क्या, continuous, system is continuous. Homogeneous का क्या मतलब है, सिस्टम में जो हमारे एटम्स हैं वो एक ही साइज़ के हों, एक ही प्रॉपर्टी हो उनकी, तो उनको हम कहते हैं होमोजीनियस, होमोजीनियस, ओके। और उसमें क्या हो, नो होल्स, यानी कि उस सिस्टम में नो होल्स या गैप जो है हमारे नहीं हो। होल्स का मतलब वही है जो मैंने बताया, ये ज-, जो जितनी भी जगह बचती है ये होल्स के रूप में मानते हैं हम इसको, या मैं कहता हूँ गैप है, तो ये गैप जो है बहुत कम हो, यानी कि इस वाले की बात कर रहा हूँ मैं कि इसमें गैप बहुत कम है, तो ये क्या है, एक आइडियल सिस्टम है, प्रैक्टिकली में अवेलेबल नहीं है, कंटिन्यूअस है, होमोजीनियस है और इसमें गैप वगैरह हमारे नहीं है। ओके, तो ये सिस्टम कैसा होगा, ये जो है सिस्टम concept of continuum, यानी कि continuum के कॉन्सेप्ट को वैलिड करेगा, यानी कि उसके लिए ये वैलिड होगा। और देखिए ये वाला जो है नॉट वैलिड वाला, ये प्रैक्टिकली में अवेलेबल होता है, ये प्रैक्टिकली में अवेलेबल होता है, ठीक है ना, बट ये वाला जो है प्रैक्टिकली में अवेलेबल नहीं होता, ये आइडियल सिस्टम है, ठीक है। अब देखिए एक होता है, जैसे कि मैंने अभी आपको बताया कि एक सिस्टम है, सिस्टम की लेंथ जो है वो है हमारी एल, ठीक है। दो मॉलिक्यूल्स के बीच का गैप जो है उसको मैंने माना डेल्टा, ठीक है, डेल जो है दो मॉलिक्यूल्स का बीच का गैप है। ये नर्सन नंबर की जो वैल्यू होती है वो ग्रेटर देन होती है, यानी कि नर्सन नंबर हमारा ज़्यादा होता है किससे, del अपॉन एल से, del अपॉन एल से हमारा नर्सन नंबर ज़्यादा होता है या बराबर होता है, ये बराबर का साइन है। ओके, तो देखिए होता क्या है, del अपॉन एल की वैल्यू जो होती है एक बट्टे सौ के आसपास होती है, एक बट्टे सौ, ए, del अपॉन एल की जो वैल्यू होती है वो एक बट्टे सौ से जो होती है कम होती है, यानी कि अगर वो एक बट्टे सौ से कम है तो continuum को क्या करेगा, वैलिड करेगा, ठीक है ना। यानी कि हमारी अगर हम एल जो है वन मान लें, एल बराबर वन मान लें, तो हमारा देखिए इसको हम छुपा दें तो डेल की वैल्यू कितनी हो गई, डेल की वैल्यू सिंपल हो गई वन अपॉन हंड्रेड, यानी कि एक बट्टे सौ से भी कम, यानी कि बहुत कम होगी। और ये वैल्यू अगर कम है हमारी तो वो concept of continuum को क्या करेगा, वैलिड करेगा। तो ये चीज़ आपको याद रखनी है कि del अपॉन एल की वैल्यू जो होती है एक बट्टे सौ से भी कम होती है।
यानी कि ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो वन से भी कम होती है। ओके, देखिए अगर मैंने जैसे बताया कि del की वैल्यू जितनी कम होगी वो concept of continuum को उतना ही वैलिड करेगा। del अप del की वैल्यू जितनी ही ज़्यादा होगी वो concept of continuum को वैलिड नहीं करेगा। ओके, अब देखिए इफ़ सॉरी गैप अगर हमारा कम है, यानी कि मॉलिक्यूल्स के बीच का जो गैप है वो बहुत कम है, del की वैल्यू बहुत कम है, तो हमारा क्या होगा, वो concept of continuum के लिए वैलिड होगा। अगर हम पूरे के पूरे सिस्टम पर ही स्टडी कर रहे हैं, ये मॉलिक्यूल्स के गैप का बीच का गैप जो है बहुत ही कम है, बहुत ही ज़्यादा कम है, तो एक सिंगल मॉलिक्यूल्स पर अगर मैं बात करता हूँ किसी इसी मॉलिक्यूल्स की, इस पर स्टडी करना बहुत कठिन हो जाएगा। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, पूरे सिस्टम पर स्टडी करते हैं। तो जब सिस्टम पर स्टडी करते हैं तो वो क्या हो जाएगा, concept of continuum view on macroscopic approach, यानी कि मैक्रो मैक्रो मैक्रोस्कोपिक अप्रोच का मतलब यही है कि पूरे सिस्टम पर हमें स्टडी करना है। ओके, यानी कि एयर गैप जो हो हमारा बहुत कम हो। एयर गैप कौन सा है, एयर गैप बहुत कम, यानी कि del के बीच का जो गैप है वो बहुत कम हो, ठीक है। यानी कि डिस्टेंस ऑफ मॉलिक्यूल्स, मॉलिक्यूल्स के बीच का डिस्टेंस बहुत कम होगा, यानी कि पास पास होंगे, मैंने लिख रखा है पास पास होंगे, पास पास होंगे तो वो लगातार यानी कंटिन्यूस, यानी कि लगातार जो मैंने बताया अभी आपको एक तरीके से कंटिन्यूस होंगे। अगर वो कंटिन्यूस हैं तो उसी को हम क्या कहते हैं, continuum, concept of continuum. Okay, आपको पता चल गया concept of continuum किसके लिए वैलिड होता है, किसके लिए अनवैलिड होता है। अब देखिए ये क्या चीज़ है, मैं बात करता हूँ प्रेशर वॉल्यूम डायग्राम की। प्रेशर वॉल्यूम डायग्राम पे क्या होगा कि हमारा सिंपल इस चीज़ को याद रखिए, ये एक लाइन है, ये लाइनें क्या शो कर रही हैं, ये लाइनें क्या शो कर रही हैं, सिंपल ये लाइन है। अगर मैं यहाँ से एक लाइन मानता हूँ, ये डॉटेड लाइन मानी है, अगर हम इस लाइन से इधर जाते हैं, राइट की साइड जाते हैं, राइट साइड, यानी कि राइट साइड में क्या है, कोई वेरिएशन नहीं हो रहा है, यानी कि प्रॉपर्टी जो है, प्रेशर जो है कांस्टेंट है, प्रेशर कांस्टेंट है। इसका मतलब यहाँ पे जो मॉलिक्यूल्स होंगे उनकी डेंसिटी कैसी होगी, उनकी डेंसिटी कांस्टेंट होगी। और अगर हम लेफ्ट साइड की बात करें तो यहाँ पे नॉन वैल नॉन वैलिड लिख रहा है, नॉट वैलिड। तो अगर यहाँ पे नॉट वैलिड का क्या मतलब है, यहाँ पे प्रॉपर्टी जो है वेरी कर रही होगी, यहाँ पे प्रॉपर्टी क्या कर रही होगी, यहाँ पे प्रॉपर्टी वेरी कर रही होगी, यानी कि रो की वैल्यू जो है चेंज हो रही होगी, कुछ ना कुछ चेंज हो रही होगी रो की वैल्यू। तो देखिए मैं बात करता हूँ कि डेंसिटी हमारी कांस्टेंट है, यानी कि डेंसिटी हमारी जो है कांस्टेंट है। ये कोई सिस्टम है, इसमें क्या है, मॉलिक्यूल्स जो हैं ये मॉलिक्यूल्स रखे हुए हैं, ठीक है। तो इनमें क्या है, डेंसिटी कांस्टेंट होगा, इसकी जो प्रॉपर डेंसिटी है वो इसकी डेंसिटी सेम सेम डेंसिटी के होंगे। और जब मॉलिक्यूल सेम डेंसिटी के होते हैं तो इसका मतलब क्या होता है, वो एक तरीके से एक पर्टिकुलर लेंथ में, मतलब एक पर्टिकुलर तरीके से लगे हुए हैं। जब वो एक पर्टिकुलर तरीके से लगे होते हैं तो बीच का गैप कम होगा, और जब हमारे सिस्टम में गैप कम होता है तो हम क्या कहते हैं, वो कॉन्सेप्ट ऑफ continuum के लिए वैलिड करता है। तो जब हमारी डेंसिटी चेंज नहीं होती, कांस्टेंट रहती है, तो हमारे कॉन्सेप्ट ऑफ continuum को वैलिड करती है, ठीक है। और अगर हम इधर आ जाएं तो यहाँ पे देखिए डेंसिटी डेंसिटी चेंज हो रही है, और जब डेंसिटी चेंज होगी यानी कि वेरी करेगी डेंसिटी, तो वो क्या करेगी, कॉन्सेप्ट ऑफ continuum को वैलिड ही नहीं करेगी, ठीक है। देखिए नो continuum, continuum ना होने की इक्वेशन की मतलब सिस्टम continuum, अगर हमारा जो सिस्टम है हमारा अगर वो continuum नहीं है तो क्या होता है, एयर गैप्स ज़्यादा होगा, यानी कि मैंने जैसे आपको बताया कि सिस्टम है उसमें गैप्स ज़्यादा होगा, यानी कि मॉलिक्यूल्स के बीच का गैप जो है टेल वो बहुत ज़्यादा होगा, गैप ज़्यादा होगा तो इधर उधर मोशन करेंगे, यानी कि ये किधर इधर भागेगा, ये इधर भागेगा, मतलब रैंडमली मोशन करेंगे। और जब रैंडम कोई चीज़ मोशन करती है तो वो किसकी तरह बिहेव करती है, वो बिहेव करती है गैस की तरह, यानी कि गैसेस में क्या होता है कि रैंडमली मोशन होता है उसमें, ठीक है। और जब वो रैंडम मोशन करेंगे, बिहेव करेंगे गैस की तरह, तो उसकी क्या होगी, प्रॉपर्टी भी चेंज होगी, टेम्परेचर भी बढ़ेगा, प्रेशर भी चेंज होगा। तो जब प्रेशर टेम्परेचर सब कुछ चेंज होगा तो मिक्सचर, तो वो हमारा सिस्टम कैसा कहलाएगा, नॉन होमोजीनियस, है ना, नॉन होमोजीनियस। और वो नॉन होमोजीनियस कहलाएगा तो नॉन होमोजीनियस कैसा होता है, एक तरीके से हमारा प्रैक्टिकली होता है, यानी कि वो हमारा कैसा अप्रोच देता है हमें प्रैक्टिकली, यानी कि नो continuum इक्वेशन जो होती है हमारी प्रैक्टिकली हम उसको देख सकते हैं, ठीक है। तो थैंक यू सो मच।